Hello फ्रेंड, दोस्तों मेरा नाम है Mukul Jain और आज हम लोग सीखने वाले हैं To-do list कैसे बनाई जाती है excel में। तो To-do list में होता क्या है, यहाँ पे कुछ टास्क नेम लिखे हुए हैं जैसे planning, analysis, design, development, testing, implementation, maintenance. आपके पास जो भी टास्क हो आप वो लिख सकते हो। यहाँ बगल में हमारे पास चेक बॉक्स है। तो होता क्या है, जैसे ही मैं किसी भी चेक बॉक्स पे यहाँ पे टिक करूँगा तो होगा क्या, उतना आपका टास्क यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। मैंने और किया तो और कंप्लीट हो जाएगा। इस तरीके से अगर मैंने सारे यहाँ पे टिक कर दिए हैं तो ये पूरा हंड्रेड परसेंट में आप देख रहे हो चला जाएगा। तो अब ये बनाते कैसे हैं, आज हम लोग यही सीखेंगे। तो उसके लिए मैं करता क्या हूँ, यहाँ पे सेकंड शीट में चला जाता हूँ और यहाँ पे मैं थोड़ा इसको जूम कर लेता हूँ और यहाँ पे लिखेंगे हम लोग टास्क। और मैं अभी फ़िलहाल यहाँ से चार टास्क उठा लेता हूँ। मतलब यहाँ से मैंने टास्क कॉपी किए और यहाँ पे जाके पेस्ट कर दिए। उसके बाद आपको कर, करना क्या है, यहाँ पे फाइल पे जाना है। उसके बाद आप जाओगे सीधे यहाँ पे ऑप्शन पे और उसके बाद यहाँ पे जाएंगे हम लोग कस्टमाइज रिबन पे। तो आपके पास कुछ इस तरीके से विंडो आएगी। अब इसमें करना क्या है, यहाँ पे डेवलपर टूल आपको दिखेगा, डेवलपर लिखा हुआ दिखेगा। इस पे यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक करना है और ओके प्रेस कर देना है। होगा क्या, आपके पास ये डेवलपर टैब यहाँ पे आ जाएगा। आपको डेवलपर टैब में जाना है, इंसर्ट पे जाना है और ये बना हुआ है आपका चेक बॉक्स। यहाँ पे इसको क्लिक करना है और यहाँ पे इसको डिज़ाइन कर लेना है। चेक बॉक्स को कैसे करेंगे, ऑल्ट की प्रेस करेंगे और हम लोग यहाँ पे इसको डिज़ाइन कर लेंगे। तो ये कुछ इस तरीके से चेक बॉक्स आ जाएगा। मैंने क्या किया, इसको एडिट करके यहाँ पे चेक बॉक्स ये हटा दिया। तो ये चेक बॉक्स के आगे चेक बॉक्स केवल रहा और चेक बॉक्स जो लिखा हुआ था, लेबल था जो हमारा, वो रिमूव हो चुका है। अब करना क्या है, इस पर राइट क्लिक करना है तो ये एडिट मोड पे आ जाएगा। इसको हमने यहाँ पे बीच में यहाँ पे रख लेना है। अब क्या करना है, इसकी कॉपी यहाँ पे बना लेनी है। कॉपी क्या करना है, कंट्रोल के संग इसको प्रेस करना है, उसको नीचे मूव करना है यहाँ पे। तो ये कुछ इस तरीके से कॉपी बन जाएगी यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे इसको क्लिक करना है, फिर से राइट क्लिक और अब कंट्रोल ए करना है। तो ये सारे चेक बॉक्स हमारे सेलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें शेप फॉर्मेट पे जाना है और अलाइनमेंट आपको मिलेगा।
तो यहाँ पे हमको प्रेस करना है अलाइनमेंट सेंटर, तो ये सारे सेंटर में आ जाएंगे। इसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे मूव करा लेंगे और उसके बाद फिर आपको यहाँ क्लिक कर देना है कहीं पे भी। अब इसमें थोड़ी सी हमें सेटिंग करनी पड़ेगी। यहाँ पे फिर से राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट कंट्रोल पे जाना है और यहाँ पे चेक लिखा हुआ है, यहाँ पे सेल लिंक यहाँ पे आपको देखो मिल रहा है, यहाँ पे आप क्लिक करोगे और यहाँ पे इसको इस सेल से लिंक करा दोगे। सी टू से मैंने इसको लिंक करा दिया और यहाँ पे ओके प्रेस कर दिया। अब होगा क्या, जैसे ही यहाँ पे टिक आप ऑफ करोगे, ऑन करोगे तो यहाँ पे ट्रू और फॉल्स लिख के आएगा। सेम आपको इन तीनों में भी कराना है। थोड़ा सा हैंग हो रही है मेरी शीट, ये तीनों में भी यही कराना है। तो आप क्या करो, राइट क्लिक करोगे, फॉर्मेट कंट्रोल पे जाओगे, आ, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ टिक कर दोगे और ओके कर दोगे सेम। तो जैसे क्लिक करोगे, अभी ये एडिट मोड पे है, सिलेक्शन मोड पे आ गया है। तो ये देखिए, इसको भी ऐसे करना है, राइट क्लिक करना है इस पर, फिर से जाना फॉर्मेट कंट्रोल पे। सेम प्रोसेस है, जैसा इसमें करना है वैसा हर किसी में करना है। फिर ओके कर लेंगे, फिर राइट क्लिक करना है, फिर फॉर्मेट कंट्रोल में जाना है और फिर यहाँ पे हमें यहाँ क्लिक करके ओके कर देना। तो ये अब हमारा थोड़ा सा कंप्लीट हो चुका है। जैसे हम लोग टिक करेंगे यहाँ पे, वैसे ट्रू फॉल्स में ये चेंज होते जाएंगे, आप देख सकते हो इस तरीके से। अब हमें इसका यहाँ पे टोटल करा लेना है इसके नीचे यहाँ पे। तो कैसे कराएंगे, इक्वल का साइन लगाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे सी टू में plus C three plus C four plus C five. Simple है, इन चारों को मैंने यहाँ पे प्लस कर लिया है और फिर एंटर किया तो यहाँ पे थ्री आ गया। अब आप देख सकते हो जितने भी टास्क कंप्लीट होंगे उसके नंबर यहाँ पे आ रहे हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे एक फॉर्मूला लगाना है, यहाँ पे equal to this divided by four, four इसलिए लिए क्योंकि चार टास्क हैं। उसके बाद एंटर कर देना है, तो यहाँ पे वन आ जाएगा और उसको यहाँ पे परसेंटेज में चेंज कर लेना है। और अब क्या करना है, यहाँ पे इस कॉलम को हमें हाइड कर लेना है। कॉलम को हाइड कर लिया है तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा ये। तो अभी फ़िलहाल मैं क्या कर रहा हूँ, फिर से कॉलम अनहाइड कर रहा हूँ क्योंकि इसकी अभी हमें नीड है। अब क्या करना है, इसको यहाँ पे सिलेक्ट करना है इन चारों को। उसके बाद फॉर्मेट, ये सॉरी कंडीशन फॉर्मेटिंग में जाना है। यहाँ पे आपको न्यू रूल पे जाना है, यहाँ पे यूज़ ऑफ फॉर्मूला टू डिटरमिन पे जाना है और यहाँ पे आपको फॉर्मूला लगाना है। फॉर्मूला क्या होगा, आप यहाँ पे लिखोगे इक्वल टू हमारे जो ट्रू फॉल्स दिए गए हैं वो सी कॉलम पे दिए गए, इसलिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सी टू और हमने यहाँ पे कर दिया इक्वल टू अगर हो यहाँ पे ट्रू। अगर ट्रू होता है, अगर यहाँ पे सी टू हमारा ट्रू हो जाता है या फिर कोई भी हमारा ट्रू हो जाता है इन, इन चारों में, तो क्या हो, तो हमें फॉर्मेटिंग करनी है। कैसी फॉर्मेटिंग करनी है, हमें जो फॉन्ट है उसमें स्ट्राइक थ्रू चाहिए। स्ट्राइक थ्रू कहते हैं जब लाइन आ जाती है, स्ट्राइक थ्रू चाहिए। और फिल में हमें यहाँ पे कोई भी कलर चाहिए, जैसे मैंने मान लीजिए ये कलर लगा लिया या फिर ये कलर लगा लेते हैं, ओके कर दिया तो कुछ इस तरीके से देखेगा जब ट्रू होगा, और फिर ओके कर दिया। अब आप इसको हाइड कर दो। अब जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये कुछ इस तरीके से आएगा और यहाँ पे परसेंटेज आपका बढ़ जाएगा। मैं थोड़ा सा इसको यहाँ पे कर रहा हूँ, ये देखिए, ये देखिए, देखिए, तो इस तरीके से आप ये to do list create कर सकते हो। और रही बात चार्ट की, तो चार्ट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है। तो मेरे ख्याल से आपको ये आ गया होगा कि ये to do list हमारी बेसिक लेवल पे कैसे बनाई जाती है। बस मैं चार्ट की कमी है, चार्ट में वो आप, आपको आगे बता दूंगा। मैं आशा करता हूँ ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। अगर इस टॉपिक, ऐसे टॉपिक आपको और देखने हैं, VBA, ये VBA कहलाता है, अगर VBA से रिलेटेड और टॉपिक देखने हैं तो मुझे कमेंट कीजिए। जितने कमेंट मेरे पास आएंगे तो मैं सोचूंगा फिर और बनाया जाए ऐसे वीडियो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। लाइक कर दीजिए इस वीडियो को अगर आपको पसंद आए, और अपने दोस्तों से जरूर शेयर कीजिए दोस्तों, और फॉलो कर लीजिए हमारे चैनल excelwithmukul, और अगर आप यूट्यूब पे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी वीडियो देखने के लिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, गुड बाय।